हेलो 3N family, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब का बटन आप लोग के जस्ट सामने दिख रहा होगा, हाँ तो उसे दबा दीजिए। अब इसके बाद आप लोग वीडियो पे जाएंगे तो वीडियो पे आप नीचे comment सेक्शन का ऑप्शन देख सकते हैं, जो कुछ भी आपके दिल में है comment कर दीजिए, ठीक है। और वीडियो को लाइक ध्यान से कर दीजिएगा क्योंकि ज़रूरी है आपका लाइक। आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन है जो कि बहुत कम होता जा रहा है, तो उसे बढ़ाइए। अब आइए चलते हैं पिछले एपिसोड पे और देख लेते हैं कि पिछले एपिसोड पे क्या हुआ था। तो जो पिछला एपिसोड था वो काफ़ी शानदार होता है, जहां हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जियो यान अपने कल्टीवेशन में लीन होता है, जूची की फाइट हो रही होती है इन लोगों के साथ और एम्प्रेस उसके बगल में अपेयर होते हुए कहती है क्या तुम फाइट से पीछे हटना चाहते हो, लेकिन मेरे गायब होने के बाद ये लोग तुम्हें मार देंगे। और इसके बाद एम्प्रेस ही फॉर्मेशन को कंट्रोल करती है और इनमें से एक ताइक्सो बीस्ट को डिस्ट्रॉय कर देती है। ताइक्सो बीस्ट के डिस्ट्रॉय होने के बाद होता है एक तेज ब्लास्ट, जिससे वहां पे इन लोगों को वाइड में टेलीपोर्ट कर दिया जाता है। तभी यहाँ पे हम देखते हैं जूची काफ़ी हैरान था, लेकिन उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था फाइट करने के अलावा। वो फाइट करना यहाँ पे स्टार्ट कर देता और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। लेकिन तभी हम देखते हैं वहाँ पे वाइड में एक और क्रैक क्रिएट होता है। उस क्रैक से और भी ज़्यादा पावरफुल आर्मी निकल कर आती है जो कि ताइक्सू वर्ल्ड की होती है, जहाँ पे 9 बीस्ट होते हैं। अब 9 ताइक्सू बीस्ट के कारण जो जूची होता है वो सप्रेस होने लगता है क्योंकि इन्होंने लेजर बीम से अटैक की थी। हालांकि जूची अपने फॉर्मेशन का यूज करके इसे रोक रहा होता है, लेकिन वो एम्प्रेस को ढूंढ रहा होता है और एम्प्रेस यहाँ से भाग चुकी थी, ऐसा जूची को लगता था। और क्योंकि एम्प्रेस नहीं है तो बिना एम्प्रेस के उसे यकीन नहीं था कि वो जीत पाएगा, इसलिए वो सबको कहता है सॉरी, मेरे कारण यहाँ पे सभी लोगों को अपनी जान देनी पड़ेगी। दूसरी तरफ हमने देखा हुआ होता है कि सभी के सभी लोग यहाँ मरने के लिए तैयार होते हैं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता था कि क्या हो रहा है, वो अपनी आखिरी सांस तक लड़ने को तैयार थे। और दोनों अटैकों की टक्कर के बाद जब ये अटैक जूची से और उसकी टीम से टकराने वाला होता है कि तभी अचानक एक लाइट आती है जो इस फॉर्मेशन से निकलती है और इस रेस को रोक देती है। और वहां पे एक ताइक्सू बीस्ट अपीयर होता है जिसके ऊपर दो फिगर होती हैं, जिसमें एक उनके जैसा ही ताइक्सू आर्मर पहने हुआ होता है, व्हाइट गॉड आर्मर, जो देखकर ताइक्सू के जो लोग होते हैं वो तुरंत ही उस बीस्ट को अपनी तरफ बुलाते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा होता है ये उनका बीस्ट है तो उनकी बात जरूर मानेगा। लेकिन बीस्ट उन्हें मिडिल फिंगर दिखा देता है। एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो आओ इस एपिसोड में देखते हैं कि क्या वो बीस्ट इनकी बात मानेगा या इनकी लगाएगा लंका। तो अपनी शंका मिटाने के लिए वीडियो पूरा देखिएगा। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि वो बंदा तुरंत ही कहता है क्या तुम ताइक्सू के लोगों का सम्मान नहीं करते, क्या तुम वास्तव में हमसे गद्दारी करना चाहते हो? अचानक ही सभी की नजरें ताइक्सू बीस्ट के ऊपर बैठे हुए क्रॉस लेग फिगर पर जाती है जिसने व्हाइट गॉड आर्मर पहना हुआ होता है। और व्हाइट गॉड आर्मर पहने हुए उस बंदे को देखते हुए ऐसा लग रहा होता है कि जैसे उन्होंने धोखा दिया। साथ ही सभी बीस्ट और उसके ऊपर की फिगर को देखकर आपस में डिस्कशन शुरू कर देते हैं, लेकिन किसी के पास कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं होता। आखिरकार इन्हें बिल्कुल भी विश्वास नहीं था कि उन्हीं का ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट उनके ऊपर अटैक करना शुरू कर देगा।
और जो चीज़ उन्हें और भी ज़्यादा अनबिलीवेबल महसूस करा रही थी वो ये थी कि जिसने व्हाइट गॉड आर्मर पहना था वो नहीं जानते थे कि वो अपनी पार्टी वाला बंदा है या दूसरे की, या फिर किसी और ने उनके व्हाइट गॉड आर्मर को ब्रेक करके इसे कंट्रोल करने का तरीका ढूंढ लिया है। हालांकि पहला थॉट और आखिरी का थॉट तो ये लोग एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे कि ऐसा कुछ होगा, इसीलिए इन्हें लग रहा होता है कि बीच वाला थॉट ही सही है, यानी किसी ने उन्हें धोखा दिया है। लेकिन आखिरकार ताइक्सू का रूल है तो कोई भी गद्दार अचानक से अपीयर तो नहीं हो सकता, इसीलिए वो एक ऐसा पर्सन हो सकता है जो ताइक्सू ब्लड को अपने अंदर कैरी नहीं करता, तो उसके लिए इस आर्मर का यूज कर पाना इम्पॉसिबल होगा। हालांकि लाइट की जो 9 रेज होती हैं सभी हंटर गॉड पैलेस की तरफ होती है, लेकिन लाइट की एक रेज ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों की तरफ भी होती है। और जूची ने उसकी नजरों को पीछे करके देखा हुआ होता है और वो काफी हैरान होता है, और उसकी हैरानगी भी ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों के जैसी होती है। ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट को देखते हुए और उसके ऊपर दो फिगर को बैठे हुए देखते हुए वो काफी हैरान होता है, और उनमें से एक एम्प्रेस होती है और दूसरी फिगर जो यान की होती है जिसने व्हाइट गॉड आर्मर पहना हुआ होता है और बिल्कुल उनके जैसा ही दिख रहा होता है। और जब जूची ने इस टाइम पे जो यान को देखा तो ये बिल्कुल पहले से अलग एहसास दे रहा होता है। साथ ही इस टाइम पे जोयान ने भी जूची की नज़र को महसूस किया था और उसकी तरफ देखा होता है। दोनों ही आंखें जब वाइड में टकराती हैं तो दोनों के दिलों में एक अजीब सी फीलिंग उठती है, मानो ये ऐसा था कि उन्होंने एक दूसरे से कांटेक्ट कर लिया हो और एक दूसरे को वो तब से जानते हैं जब से वो हैं। और ये फीलिंग सिर्फ एक ऐसी फीलिंग थी, एक पेड़ पे उगने वाली दो पत्तियों जैसी, इसलिए उनका एक दूसरे से मिलना तो इम्पॉसिबल था, लेकिन वो एक दूसरे को बिल्कुल एक जैसे ही देख रहे होते हैं। हालांकि जॉन तुरंत ही अपना सिर घुमाता और उसकी तरफ देखना कंटिन्यू नहीं रखता, इसके बजाय वो 9 ताक्सो बीस्टों के ऊपर बैठे हुए इन लोगों को देखता है, जैसे कि जॉन के पास इसे सॉल्व करने का कोई रास्ता हो। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, 9 हेडेड ताइक्सो बीस्ट, क्योंकि ये आप मेरे दरवाजे तक लेकर आए हैं तो मैं इन सभी को एक्सेप्ट जरूर करूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका ये गिफ्ट मुझे पसंद आया। और ऐसा कहते हुए जॉन धीरे से खड़ा होता है और अगले ही पल ताइक्सो बीस्टों में से एक अचानक ही स्टेबल हो गया होता है और अचानक ही तेज लाइट की रेज उसके अंदर से बंद हो जाती है और उसकी बॉडी गायब होने लगती है। इस अजीब सीन को देखकर ताइक्सू बीस्ट की बैठी बॉडी पीठ पर बैठी हुई जो फिगर्स होती हैं तुरंत ही उठने के लिए मजबूर हो जाती है और पास वाले ताइक्सू बीस्ट की तरफ चली जाती हैं। एक पल के लिए ताइक्सू में हर किसी को पता नहीं चला कि क्या हुआ, वे केवल इतना महसूस कर सकते थे कि ताइक्सू बीस्ट की इतनी बड़ी फिगर देखते ही देखते गायब हो गई थी। उन्हें लगा ही नहीं था कि यह बीस्ट अचानक ऐसे कैसे गायब हो सकता है। ये काफी अजीब भी था। हालांकि ताइक्सू में हर किसी को पहले कभी इतना महसूस नहीं हुआ, लेकिन उन सभी को इस टाइम पे ऐसा महसूस हो रहा होता है जैसे हजारों चींटियां उनकी खोपड़ी में रेंग रही हों। और अगर हर किसी ने इसे अपनी आंखों से नहीं देखा होता तो वो कभी भी विश्वास ही नहीं कर पाते कि यह सच था या झूठ। आखिरकार इतना बड़ा ताइक्सू बीस्ट हवा में गायब कैसे हो सकता है? तभी जिंगवी भी चिल्लाते हुए कहता है, डैम it, ये क्या है?
एम्प्रेस और जोयान की प्रेजेंस ने चीजों को समझना उसकी उम्मीद के बाहर बना दिया होता है। हालांकि इससे पहले कि वे रिएक्ट कर पाते, एक और ताइक्सू बीस्ट पहले जैसे ही धीरे धीरे गायब होने लगता है। तभी ताइक्सू बीस्टों में से हर किसी को एहसास होता है कि कुछ तो गलत है और इसे तुरंत रोकने के तरीके के बारे में सोचना होगा। लेकिन बैड लक कि उन्हें नहीं पता था कि इसे कैसे किया जा रहा है और इसे कैसे रोकना है। यह पूरी तरीके से इनविजिबल, अनटचेबल और अनबीटेबल है। हालांकि ये ताइक्सू के जो दर्जनों लोग होते हैं तुरंत ही ताइक्सू बीस्ट को घेर लेते हैं और एक के बाद एक अपने अलग अलग तरीकों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लेकिन फिर भी जो दूसरा ताइक्सू बीस्ट होता है वो गायब हो गया होता है। और जब दूसरा बीस्ट गायब हुआ तो ये लोग अब शांत नहीं बैठ पाते और उनकी नज़र एम्प्रेस पर पड़ती है। उन्हें लग रहा होता है ये क्षमता एम्प्रेस के अपेयर होने के बाद ही आनी चाहिए थी। आखिरकार अगर जूची के पास ऐसी स्ट्रेंथ होती तो ऐसी गड़बड़ी हो पाना बिल्कुल इम्पॉसिबल था। हालांकि हंटर गॉड पैलेस ने उनके साथ कॉम्पीट करने के लिए अनगिनत लोगों की लाइफ को सेक्रीफाइस किया था, लेकिन यह प्रॉब्लम उन दोनों लोगों के साथ आने के बाद हुई थी जो अचानक से अपेयर हुए थे। उनके बाद ये दो ताइक्सू बीस्ट अचानक ही गायब हो गए। साथ ही दूर पर ताइक्सू बीस्ट को उनका सामना करता हुआ देखकर ऐसा लग रहा था कि हर एक चीज का आंसर भी यही है। ताइक्सू के ग्रुप में सभी की निगाहें यहाँ पे एम्प्रेस पर टिकी हुई होती हैं। उन्होंने नहीं सोचा था कि जोयान में ऐसी स्ट्रेंथ होगी, लेकिन उन्हें लगा कि एम्प्रेस के कारण ऐसा होना चाहिए क्योंकि ये लोग जोयान को तो नहीं जानते। और यह अजीब था कि जोयान ने व्हाइट गॉड आर्मर भी पहन रखा था। साथ ही आखिरकार अब ताइक्सू बीस्ट के पीठ के ऊपर जिंगहुई शांत नहीं बैठ पाता और अपने पैरों को जोर से मारकर वाइट के ऊपर आ जाता है। और जनों ताइक्सू वर्ल्ड के जो लोग होते हैं उसके साथ आगे आते हैं। वो सीधे ही एम्प्रेस और जोयान की लोकेशन की तरफ दौड़ पड़ता है। आखिरकार 9 बीस्टों में से 2 का गायब हो जाना उसके लिए बहुत बड़ा नुकसान था, क्योंकि अब केवल 7 ही बचे थे थाला फॉर अ रीजन। हालांकि ये 7 बीस्ट अभी भी हंटर गॉड पैलेस को तबाह करने के लिए काफी थे, लेकिन वास्तव में उनमें से 6 अभी भी हंटर गॉड पैलेस के खिलाफ लड़ रहे होते हैं और उनमें से एक जोयान की तरफ अटैक कर रहा होता है। हालांकि स्पष्ट तौर पर एक तरफा फाइट थी, लेकिन अब दोनों तरफ से ताइक्सू बीस्ट के गायब होने के बाद सिचुएशन धीरे धीरे हार्ड हो गई थी और सभी लोग कंफ्यूज। हालांकि ताइक्सू वर्ल्ड के बाकी लोगों को नहीं पता था कि हुआ क्या, लेकिन जिंगहुई के लीडरशिप में ये सभी लोग एम्प्रेस जोयान की तरफ बढ़ रहे होते हैं और मामला यही था कि इन्हें मिटाना है। साथ ही भी यही लग रहा था कि एम्प्रेस जोयान की प्रॉब्लम को अगर सॉल्व कर दिया गया तो वो बाकी सभी प्रॉब्लम्स को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। जिंगहुई के जो दर्जनों लोग होते हैं वो एकदम रेनबो की तरह होते हैं जो काफी फास्ट स्पीड में वाइड में ट्रैवल कर रहे होते हैं, लेकिन अचानक ही हवा के एक साथ झोंके के साथ वो रुक गए होते हैं और देखते ही देखते दो गायब हो चुके जो ताइक्सू बीस्ट होते हैं वो जोयान के बगल में दिखाई देते हैं। इस सीन को देखकर जिंगहुई पूरी तरीके से चौंक गया होता है। निश्चित तौर पर उसके पीछे के जो 7 बाकी के गॉड होते हैं उनकी फिगर भी अभी भी शामिल होती है। साथ ही ये देखकर कि पहले जॉन के पास केवल एक ही ताइक्सू बीस्ट था, लेकिन अब 3। ताइक्सू वर्ल्ड के इन लोगों का चेहरा हरा हो गया होता है। उन्हें पता था ये दो अभी अभी के गायब हुए बीस्ट होने चाहिए। हालांकि इन्होंने उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की होती, लेकिन वैसा ही होता है जैसा पहले वाले के साथ हुआ था। इस बीस्ट के साथ इनका कोई भी कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा होता। जो देख कहने लग रहा होता ये भी हमसे दोगलापन कर रहे हैं, विद्रोह, देशद्रोह, राजद्रोह, इसकी एक ही सजा, सर तन से जुदा, मार दो इन्हें।
जो देखकर पीछे से कहता है बॉस सामने तीन है, हमारे पास एक है। इस टाइम पे इन दो बीस्टों के विद्रोह के बाद इन लोगों को इनकी औकात समझ में आ गई होती है। हालांकि वे अभी भी नहीं जानते थे कि आखिरकार ऐसा कैसे हो रहा है, एकदम कंफ्यूज होते हैं ये लोग। लेकिन ये वही सीन था जो ये बिल्कुल नहीं देखना चाहते थे। इस सीन ने इनकी लंका लगा दी होती है, क्योंकि उन्हें भी पता था इन बीस्टों की पावर कितनी खतरनाक है और अगर इन्होंने विद्रोह किया तो फिर बचने के कोई भी चांसेस नहीं होंगे। हालांकि अपनी आंखों से ये अभी अभी काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रहे होते हैं, लेकिन इनकी आंखें और भी ज़्यादा हार्ड हो गई होती हैं और ये देखकर कोई ये बता सकता था कि आर्मर के नीचे उनके इंप्रेशन काफ़ी ज़्यादा सीरियस थे। साथ ही जिंगुई के लीडरशिप में दर्जनों लोग अभी भी चौंक गए होते और हवा में एकदम स्टेबल हो गए होते, खोपड़ी सुन्न हो गई होती है। हालांकि बस जब ये ताइक्सू वर्ल्ड के लोग झिझक रहे होते हैं और कदम नहीं उठा रहे होते और ताइक्सू बीस्ट भी रुक जाते हैं, तभी उनका तीसरा ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट भी गायब होने लगता है। और इस सीन ने आखिरकार ताइक्सू वर्ल्ड के इन लोगों को अब चीजें बर्दाश्त करने में हेल्पलेस बना दिया होता है और एक ऑर्डर के साथ सभी कोई ताइक्सू बीस्ट की पीठ से उठकर खड़े हो जाते हैं। स्पष्ट तौर पर ये लोग इस बार काफी बार लापरवाह थे, लेकिन अब इन्हें मामले को सीरियसली लेना होगा। जो भी ऐसा कुछ करने में कैपेबल है वो काफी पावरफुल थे। इस टाइम पे व्हाइट गॉड आर्मर पहने हुए हजारों लोग यहाँ पे खड़े हुए होते हैं और ये आर्मी पहले से ही काफी पावरफुल आर्मी थी जो जुआन टियान टू रियल में आने के बाद यहाँ किसी फाइट के लिए भेजी गई थी। साथ ही आपको पता होना चाहिए कि व्हाइट गॉड आर्मर का यूज करते हुए कोई भी इमॉर्टल पावर का यूज कर सकता है। हालांकि उनकी तुलना रियल इमॉर्टल लेवल से नहीं की जा सकती है, फिर भी पावर तो पावर ही है जो एक फाइटिंग इमॉर्टल को और फाइटिंग गॉड को इमॉर्टल लेवल पर पहुंचा सकती है। यहाँ तक कि नॉर्मल फाइटिंग गॉड भी इनका कंपैरिजन नहीं कर सकते। इसीलिए इन हजारों लोगों को इमॉर्टल माना जा सकता था। लेकिन लकीली हालांकि ये लोग इमॉर्टल पावर का यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक खतरनाक वीकनेस भी है और यही वीकनेस के कारण ही उन्हें हमेशा इमॉर्टल पावर की जरूरत भी पड़ती है, क्योंकि ये इस पावर को यूज करने के लिए व्हाइट गॉड आर्मर पर टेस्ट करते हैं। लेकिन इनकी जो रियल पावर वो केवल फाइटिंग इमॉर्टल यानी डाउजियान है, इसलिए इनका एक्सपीरियंस अभी भी केवल उसी लेवल पर है। साथ ही जो लोग थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है वो और ये केवल इमॉर्टल पावर का यूज अंधा करते हैं, आंख बंद करके बिना किसी स्किल का यूज किए हुए, और पूरी तरीके से इमॉर्टल पावर का स्किल ही इनके लिए एक ट्रस्टेबल इशू है, क्योंकि इस लेवल पर इनकी समझ अभी भी काफी कम है। हालांकि जैसे ही जोआन बुदबुदाता है तो जोआन के पास भी इस टाइम पे केवल फाइटिंग गॉड लेवल का ही ऑरा होता है, लेकिन ये ऑरा काफी स्ट्रॉन्ग और रिच लग रहा होता है। साथ ही बोलते समय जब जोआन अपने हाथ को उठाता है तो उसने थर्ड टाइक्सो बीस्ट को भी स्पिरिचुअल टॉम में भेज दिया होता है। जोआन को पता चला था कि स्पिरिचुअल टॉम में भेजने के बाद वो इनकी डिजायर को डिस्ट्रॉय कर सकता है और कॉन्टैक्ट को खत्म कर सकता है, जिसके बाद जोआन द्वारा इन्हें कंट्रोल किया जा सकता है, जो जानकर जोआन काफी हैरान भी था। साथ ही जाहिर सी बात है कि ताइक्सू बीस्ट अभी भी रूइंस रियलम पर पहुंच चुके थे, लेकिन उन्हें ताइक्सू वर्ल्ड द्वारा फोर्सफुली एक किलिंग वेपन में बदल दिया गया। देखते ही देखते जोआन ने चौथे बीस्ट को भी उस जगह पर भेज दिया होता है, जिसके कारण तो अब ताइक्सू वर्ल्ड के लोग इस चीज को एक्सेप्ट कर ही नहीं पा रहे होते। उनकी आंखें एकदम खून जैसी लाल हो गई होती हैं। साथ ही ये सभी लोग ताइक्सू बीस्ट की बॉडी पर खड़े हुए जो यानो एम्प्रेस को देख रहे होते हैं।
क्योंकि चाहे कुछ भी हो इस सभी मामले के लिए यही दोनों लोग जिम्मेदार थे। जिसके बाद जिंगहुई तुरंत ही बचे हुए चार बीस्टों की तरफ देखता है। उन सभी ने अपना मुंह खोला होता है, उनके मुंह में एक एनर्जी बीम जनरेट हो रही होती है जो सभी डायरेक्शन से ताइक्सू वर्ल्ड के 6 है ताइक्सू बीस्ट की तरफ बढ़ने लगती है। साथ ही जब चार ताइक्सू बीस्टों का सामना ताइक्सू वर्ल्ड को करना पड़ता है तो ऑब्वियसली हंटिंग गॉड पैलेस के ऊपर बनाया गया जो प्रेशर होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। दूसरी तरफ जॉन पहले से एक कदम आगे बढ़ा चुका होता है और वाइड में आ चुका होता है। साथ ही वाइट गॉड आर्मर जॉन ने पहना ही होता है, लेकिन जिस एनिमी का वो सामना कर रहा था उसके कपड़े बिल्कुल भी जॉन जैसे थे, लेकिन जॉन ने उसके पीछे मतलब जॉन ने अपने पीछे हैवी जॉन रूलर को टांग रखा था। साथ ही पावरफुल ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों का सामना करते हुए जॉन तुरंत ही अपने हाथों को फैलाते हुए रूलर को निकाल लेता है और उसकी बॉडी से फ्लेम इग्नाइट होने लगती है और अगले ही पल जॉन अपने कदम को आगे बढ़ाकर सीधा ही फ्लेम सी के साथ उनकी तरफ अटैक कर देता है। हालांकि जॉन एकदम यहाँ पे फाइटिंग गॉड की तरह लग रहा होता है, लेकिन उसकी आंखों में किलिंग इंटेंट देखी जा सकती थी। इस टाइम पे ताइक्सू आर्मी ऐसे लग रही होती जैसे उसका पूरा ही शरीर फ्लेमों से भरा हुआ हो, वाइड में चमकते हुए एक स्टार की तरह। साथ ही जिस चीज ने ताइक्सू वर्ल्ड के हर बंदे को हिला दिया होता है वो वाइट गॉड आर्मर था, जिसे जॉन ने पहना था। वे नहीं जानते कि जॉन ने यह कैसे किया, क्योंकि कभी भी कोई भी बाहरी पर्सन इसे कंट्रोल नहीं कर पाया था और इसी चीज के कारण था कि वो जियान से डरते थे। दूसरी तरफ जूची जो किनारे पर उड़ने वाले बीस्ट पर था वो जियान की फिगर को देखता है तो आंखें सिकुड़ गई होती हैं और चेहरा शौक से भरा हुआ होता है। उसके पीछे एम्प्रेस की आंखें खूबसूरत तरीके से जियान को देख रही होती है और एम्प्रेस के बाल झरने की तरह लग रहे होते हैं और एम्प्रेस के जो समाचार विचार होते हैं उन बालों के पास से झांक रहे होते हैं जो कि देखने पे एकदम सुहावने लग रहे होते हैं। और एम्प्रेस की पतली कमर और ब्यूटीफुल फिगर देखकर तो जूची का मन हो रहा होता है कि एम्प्रेस को जाकर प्रणाम कर ले। मतलब उसका मन इमेजिनेशन में चला गया था। एम्प्रेस की ब्यूटी ही कुछ ऐसी है, सबको इम्प्रेस हो जाता है। साथ ही जूची ये भी देख सकता था कि जब एम्प्रेस जोहान के साथ होती है तो उसकी बॉडी से निकलने वाली जो ऑरा और पावर होती है वो काफी ज्यादा प्योर और सॉफ्ट होती है और एकदम ब्राइट। जूची को अभी भी समझ में नहीं आ रहा था कि एम्प्रेस जोहान को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों देती है कि वो खुद कह रहा है कि एम्प्रेस जोयान को क्यों देती है इतनी इंपॉर्टेंस। आखिरकार जोयान कौन है जो बिल्कुल उसके जैसा ही दिख रहा है और एम्प्रेस उसे इतना पसंद करती है लेकिन मुझे इतना पसंद नहीं करती, जबकि वो फोटोकॉपी है और मैं ओरिजिनल हूँ। क्या कमी है मुझ में, इसे बताओ। एक महीना यहाँ पे वो जोयान की फिगर को एम्प्रेस की आंखों में देख सकता था और उन आंखों में सिर्फ तारीफ ही तारीफ होती है। मानो एम्प्रेस जोयान में अपनी पूरी दुनिया देख रही हो और पूरी दुनिया को चिल्ला चिल्ला के बता रही हो कि ये मेरा आदमी है, he is my husband, नहीं he is my man. दूसरी तरफ जोयान के पीछे जो ये 4 ताइक्सू बीस्ट होते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के दे light attack, दे लाइट अटैक, दे लाइट अटैक 6 बीस्टों पे कर रहे होते हैं। जो देखकर जो ताइक्सू बीस्ट होते हैं उन्हें समझ में नहीं आ रहा होता कि हम इस तरफ अटैक करें कि उस तरफ अटैक करें, क्योंकि बंड दिमाग तो है नहीं। दूसरी तरफ इन्हें लीड करने वाला जो लीडर होता है, जो हंटर गॉड पैलेस पर अटैक करके उन्हें सप्रेस कर रहा होता है, जब उसे इसका सामना करना पड़ता है तो तुरंत वो पावर जुटाकर इस अटैक को रोकने के लिए मुड़ जाता है। दूसरी तरफ जॉन भी काफी हैरान होता है, वो उम्मीद नहीं कर सकता था कि ताइक्सू बीस्ट की एनर्जी कितनी ज्यादा खतरनाक होगी। हालांकि प्रेजेंट टाइम पे यहाँ पे केवल 10 ही बीस्ट थे, लेकिन ऐसी खतरनाक पावर को देखते हुए जो कि इसे अपेयर कर रहे थे, ऐसा लगता था इसे रोकने का कोई भी रास्ता नहीं। अगर 10 ताइक्सू बीस्टों को एक ही साथ एक ही टाइम पर रखा जाए और उनकी रेज अटैक का यूज किया जाए तो वो एक पल में एक वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। साथ ही जुआनटियान ट्रू रियलम जो कि एक सब वर्ल्ड है, इसमें बहुत सारे ताइक्सू बीस्ट हैं, इसीलिए सरप्राइज की बात नहीं कि ताइक्सू के पास ऐसे और भी ताइक्सू बीस्ट होंगे जिससे ज्यादा पावरफुल होंगे और उनका वेपन होंगे। और जब जियान इनके बारे में सोचता है तो उसकी आंखें और हार्ड हो गई होती हैं। हालांकि अब जिस ताइक्सू का उसे सामना करना पड़ रहा था उसकी पावर इस बैटल में तो केवल यूजलेस मानी जा सकती है। लेकिन यहाँ पे अब ये बात भी प्रूव हो गई थी कि जोयान का ताइक्सू वर्ल्ड के साथ ऑफिशियली बैटल स्टार्ट हो चुका था। भले ही जोयान ने वास्तव में सेनेक्सी पर अटैक किया हो, भले ही ताइक्सू ने वास्तव में सेनेक्सी पर अटैक किया हो, उससे पहले अगर वो जुआनटियान ट्रू रियलम को समाप्त करना चाहता है और जोयान इसे रोकना चाहता है तो ये एक बैटल के जैसा ही है। दुनियाओं के बीच का बैटल रातों रात स्टार्ट नहीं होता, लेकिन ये धीरे धीरे स्टार्ट होता है। साथ ही एक बैटल सैकड़ों सालों तक चल सकता है, यहाँ तक कि हजारों सालों या फिर उससे भी ज्यादा टाइम तक। आखिरकार एक दुनिया की या एक वर्ल्ड की अपनी वर्ल्ड पावर भी होती है, जिसे हराने के लिए और पूरी तरीके से इग्नाइट करने के लिए दोनों के बीच छिड़ी हुई फाइट को एक बिलीवेबल लेवल तक पहुंचना होगा, जब तक कि सेनेक्सी और ताइक्सू वर्ल्ड में से एक वर्ल्ड लगभग अपने घुटनों पर ना आ जाए। हालांकि जोयान के लिए अब वो पहले से ही ताइक्सू वर्ल्ड की पावर को महसूस करने के लिए तैयार था। साथ ही इस फाइट में वो ताइक्सू वर्ल्ड को यह भी समझाना चाहता था कि कोई भी दूसरों की दया पर डिपेंड नहीं होगा। हालांकि ताइक्सू में हजारों लोग होते हैं जिन्होंने व्हाइट गॉड आर्मर पहना हुआ होता है और उनकी पावर उनकी चेस्ट पे लगे हुए क्रिस्टल से देखी जा सकती थी। और प्रेजेंट टाइम पे टीम के सबसे आगे जो बंदा होता है उसके व्हाइट गॉड आर्मर की जो साइज होती है वो काफी अग्रेसिव होती है और इसे उसके आर्मर के कलर से भी देखा जा सकता था। उसके आर्मर की जो क्वालिटी थी वो भी काफी अलग लगती थी और उसकी चेस्ट पर एक दो नहीं बल्कि 4 रेड क्रिस्टल चमक रहे होते हैं। जब जोयान अपना सिर नीचे करता है तो वो देख सकता था कि उसके आर्मर पर केवल एक ही रेड क्रिस्टल था और रेड क्रिस्टल का काम था एनर्जी को कंडेंस करना, इमॉर्टल पावर को। यानी रेड क्रिस्टल जितने ज्यादा होंगे आप उतनी ज्यादा इमॉर्टल पावर का यूज कर पाएंगे। और हजारों ताइक्सू लोगों का सामना करते हुए जोयान हालांकि बिल्कुल भी डर नहीं दिखाता और उसका किसी से मदद मांगने का भी कोई इरादा नहीं था। उसने हंटिंग गॉड पैलेस की तरफ देखा होता है, लेकिन ऐसे नहीं कि उन्हें मदद चाहिए, बल्कि ऐसा लग रहा होता है कि वो उनकी मदद कर रहा है। दूसरा जूची भी ये देखकर हैरान होते हुए कहता है वो क्या करने वाला है, क्या वो अकेले ही इन 10,000 ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों का सामना करने वाला है? वे सभी इमॉर्टल पावर का यूज कर सकते हैं, भले ही वो वास्तव में इमॉर्टल नहीं है, लेकिन उनकी आर्मर की पावर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इमॉर्टल पावर भी।
हालांकि वो पर्सन व्हाइट गॉड आर्मर पहने हुए, लेकिन वो ताइक्सू वर्ल्ड का पर्सन नहीं है। तभी एक बंदा कहता है हाँ, लेकिन वो है कौन? तभी एक बंदा कहता है ध्यान से देखो, क्या तुम्हें एहसास नहीं कि उसका चेहरा उसी पर्सन के जैसा दिख रहा है? जो देखकर बाकी के बंदे भी जॉन की तरफ देखते हुए कहते हैं हाँ वो काफी बहादुर है और एक नॉर्मल पर्सन से एकदम अलग लग रहा है। यहाँ तक कि हजारों ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों को देखते हुए भी जो मॉर्टल पावर का यूज कर सकते वो फाइट के लिए तैयार है। तभी एक बंदा कहता है अरे बेवकूफ, उसे देखो, वो पैलेस मास्टर की तरह दिखता है। वो और पैलेस मास्टर एक दूसरे के जैसे दिखते हैं, बिल्कुल एक जैसे, सेम टू सेम। जो देखकर एक बंदा कहता है मैंने सुना कि पैलेस मास्टर के पास एक क्लोन है, क्या ऐसा हो सकता है कि वो पैलेस मास्टर का एक क्लोन हो? कई लोग जब जॉन की शक्ल देखते हैं तो अनजाने में अपने थॉट बताने लगते हैं और वो आसानी से पहचानने वाली चीज़ों को ही ध्यान दे रहे होते हैं। हालांकि जॉन के कपड़े और हेयर स्टाइल जूची से अलग है, बट चेहरा एकदम सेम, चेहरे के इंप्रेशन एकदम सेम, और जॉन की बॉडी से जो ऑरा निकल रहा होता वो उनके पैलेस मास्टर की तरह ही पावरफुल और स्ट्रॉन्ग था। इसलिए ज़्यादातर लोगों ने यही सोचा होता है कि जॉन उनका पैलेस मास्टर था और उन्हें विश्वास नहीं हुआ कि उनका पैलेस मास्टर ही उन्हें ऐसा झटका दे सकता है। दूसरी ओर जॉन एकदम कंट्रोल के साथ चारों ताइक्सू बीस्टों का यूज कर रहा होता है। साथ ही जॉन के चार बीस्टों का सामना करने के लिए ताइक्सू वर्ल्ड भी अपने चार बीस्टों को बुला लेता है और इस टाइम पे हंटिंग गॉड पैलेस को सप्रेस करने के लिए अब केवल दो ही ताइक्सू बीस्ट होते हैं, जिसका सामना करने के लिए वो सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन का यूज कर सकते थे। और ये पावर अब हंटर गॉड पैलेस को फंसाने के लिए पर्याप्त बिल्कुल भी नहीं लग रही थी। हालांकि जूची ने अभी इन्हें कोई भी ऑर्डर नहीं दिया था, लेकिन सभी लोग इस सीन को देख सकते थे। साथ ही उनकी फाइटिंग ऑरा एक बार फिर से जोर शोर से बढ़ने लगा होता है। वे सभी डायरेक्शन से जोयान को देख रहे होते हैं और जोयान को देखकर चिल्लाते हुए कह रहे होते हैं पैलेस मास्टर इस दुनिया में अनबीटेबल है, पैलेस मास्टर किसी को भी हरा सकते हैं, पैलेस मास्टर जैसा कोई नहीं, पैलेस मास्टर आप जॉन टियान टूरियलम के स्टार हैं, इन पर्सन्स को मार दो, ये ताइक्सू जैसे चोर हमारे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। साथ ही अलग अलग तरीके से चिल्ला रहे होते और जय जयकार कर रहे होते, लेकिन सभी आवाजें जोयान को देखकर होती हैं, जो सुनकर तो जियान भी हैरान रह जाता है कि क्या मैं पैलेस मास्टर हूँ? ये कब हुआ? मैं कब पैलेस मास्टर बन गया? वो हजारों सेल सोल्जर्स को एक साथ तक भरी नजरों से देखता है। दूसरे इस टाइम पे तो चीखने की जो आवाजें होती है एक्सट्रीम लेवल पर पहुंच गई होती हैं। साथ ही यहाँ पे उन्होंने अपने पीछे बीस्टों पर बैठे हुए दो लोगों की तरफ तो देखा भी नहीं होता। यहाँ तक कि जूची को भी उम्मीद नहीं थी कि हर कोई जोयान को उसका क्लोन मान लेगा और उसे भूल जाएगा। इस समय जूची काफी ज्यादा उदास होता है और वो तुरंत ही रिस्पेक्टेडली मुट्ठी बंद करके खुद को रोक नहीं सकता। एक पल के लिए उसे लगता है कि जॉन ने उसकी आइडेंटिटी को छीन लिया है। दूसरी तरफ जॉन इन आवाजों पर ध्यान नहीं देता, क्योंकि जोयान का दिमाग सिर्फ यही सोच रहा होता है कि उसे थाइक्सू वर्ल्ड के लोगों को कुचल कर मार देना है, कैसे भी मारना है लेकिन मारना है, छोड़ना नहीं है किसी को भी नहीं। मजाक कर रहा हूँ, लेकिन जॉन यही सोच रहा है।
हालांकि ताइक्सू के जो लोग होते हैं ये हवा में मंडरा रहे होते हैं, लेकिन ये आगे नहीं बढ़ रहे होते, ना ही कोई जल्दबाजी कर रहे होते हैं। ऐसा लग रहा था कि ये जैसे अभी भी जान से डर रहे हों, लेकिन वास्तव में मामला ये नहीं था। उन्हें बस ये चीज़ अजीब लग रही थी कि जोयान उनकी नज़र में सिर्फ एक पिद्दी सा बंदा है और वो अकेले उनसे लड़ते हुए झिझक भी नहीं रहा, यानी जॉन के पास कोई ना कोई स्ट्रेटजी होगी, और ये सोचकर ये लोग झिझक रहे थे और आसानी से जॉन के ऊपर अटैक करके उसे भड़काना नहीं चाहते थे। हालांकि यहाँ पे ये इमॉर्टल फाइटिंग, ये इमॉर्टल लोग, मतलब ये जो ताइक्सू वर्ल्ड के लोग थे काफ़ी पावरफुल थे, लेकिन इन्हें पता था कि हंटिंग गॉड पैलेस के भी हजारों इमॉर्टल लोग यहाँ पर है, लेकिन ये लोग भी उसे हराने में कैपेबल नहीं होंगे, मतलब उन्हें हराने में, इसलिए हारने की तो इन्हें बिल्कुल भी टेंशन नहीं थी। दूसरी तरफ जियान के पैर के तलवों पर फ्लेमें अभी भी फैल रही होती हैं और जहां तक नजर जा रही होती है ये फ्लेमें व्हाइट को ढक रही होती है। जैसे ही फ्लेमों ने व्हाइट को ढक लिया होता है वैसे ही फ्लेम की लपटें उठती हैं और कुछ ही पॉइंट पर जोयान के पीछे काफी सारी ब्लैक शैडोज दिखाई देती हैं। ये ब्लैक शैडोज जुइंग, जुईकून, इटर्नल बीस्ट और ब्लड स्किल ड्रैगन होते हैं। बेशक चार ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट भी होते हैं जो एक दूसरे का सामना कर रहे होते हैं और उन्हें भी अब स्पिरिचुअल टॉम्ब का पार्ट या मेंबर माना जा सकता था और उन्हें जियान के सबसे पावरफुल बीस्ट जर्नलों में से एक माना जा सकता था। जोयान के पीछे की इन चार फिगर्स ने अचानक ही सभी को चौंका दिया होता है, लेकिन अब जोयान संकोच नहीं करता और अपने पैर के साथ आगे बढ़ता है और रेनबो में बदल जाता है और जोयान का ऑरा एकदम हाई पीक पर होता है। ऐसा लग रहा था कि इस टाइम पे जोयान जीतने के मामले में पहले ही कंफर्म हो चुका है। हवा के बीच में अभी भी जोयान की बॉडी वॉइड आर्मर के साथ देखी जा सकती थी, लेकिन भले ही उसने व्हाइट गॉड आर्मर पहना हुआ हो, लेकिन जोयान की बॉडी से निकलने वाली फ्लेमें अभी भी आसपास के एरिया में फैल रही होती है। दोस्तों ताइक्सू ग्रुप जब जोयान की बॉडी से निकलती हुई फ्लेम को देखता है और जोयान को अपनी तरफ आता हुआ देखता है तो लीडर के तौर पर जोइंग की आंखें एकदम हैरान हो गई होती हैं, लेकिन उसे फाइट बैक करनी ही होगी। इसलिए जोइंग की बॉडी का जो व्हाइट गॉड आर्मर होता है अचानक ही फैलने लगता है और उसके चेहरे को ढक लेता है। उसकी बॉडी का जो एकदम स्ट्रॉन्ग लग रहा होता है और उसका थॉट यही होता है कि वो किसी एक छोटी सी मछली का सामना कर रहा है, इसलिए टेंशन फ्री तरीके से जॉन की तरफ बढ़ा हुआ होता है। वो तुरंत ही कहता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं और आपने कैसे व्हाइट गॉड आर्मर को प्राप्त किया, लेकिन इस वजह से आपको मरना होगा। जिंगहुई की जैसे ये आवाज आती है तो वो तुरंत ही कहता है जो लोग ताइक्सू वर्ल्ड से नहीं है वो व्हाइट गॉड आर्मर का यूज नहीं कर सकते, ये चीज हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते। जिसके बाद उसकी चेस्ट पे लगे हुए 3 ब्लड क्रिस्टल अचानक ही साइन होने लगते हैं और उसके व्हाइट गॉड आर्मर की पावर को बढ़ाने लगते हैं और उसके आर्मर से एक गहरे सियान कलर की चमक साइन होने लगती है। साथ ही जॉन का सामना करते हुए उसके चेहरे पर बिल्कुल भी डर नहीं था। उसने अपना हाथ उठाया होता है और अपनी फिस्ट को बंद कर लिया होता है जिसपे तेज स्पाइक दिखाई देते हैं और उसकी बॉडी में मॉर्टल पावर का एक कंटिन्यूअस फ्लो बना हुआ होता है जो सीधा उसकी बॉडी से होते हुए अपनी फिस्ट पर इकट्ठा हो रही होती है। साथ ही मॉर्टल पावर की ब्लेसिंग के साथ उसके फिस्ट अटैक से काफी पावरफुल शॉक वेव निकलती है जो पहले से ही एक अलग ही लेवल पर होती है, जिससे तो वाइट भी धीरे धीरे फ्लो और फ्लैक्चुएट हो रहा होता है। साथ ही यहाँ पे उन दोनों को रेनबो की तरह आगे पीछे होता हुआ देखा जा सकता था। दोस्तों जॉन जहाँ से भी जा रहा होता उसके पीछे फ्लेम की एक लाइन देखी जा सकती थी, जो नज़ारा काफी शानदार भी लग रहा होता। और अगले ही पल दोनों के अटैक जोरदार टक्कर के साथ टकरा गए होते हैं और एक दबी हुई आवाज गूंज पड़ती है। हालांकि इस टकराव में सीधे तौर पर किसी की भी हार नहीं हुई थी, लेकिन दोनों ने अपनी पावरफुल पावर का यूज करते हुए काफी देर तक रेजिस्टेंस क्रिएट किया होता है। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है, तुमने मेरे ताइक्सू वाइट गॉड आर्मर का इस्तेमाल किया, तुम्हें आज मरना ही होगा चाहे कुछ भी हो। जिंग हुई गुस्से से देख रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है, अपने व्हाइट गॉड आर्मर को हटा दो, क्या तुम नहीं जानते कि केवल ताइक्सू वर्ल्ड इसका उपयोग कर सकता है और कंट्रोल कर सकता है? तभी अचानक ही जॉन के हंसने की आवाज आती है और जॉन तुरंत ही कहता है, तो आप जानते हैं कि इस वेपन का यूज या आर्मर का यूज केवल ताइक्सू वर्ल्ड के ही लोग कर सकते हैं, है ना? जो सुनकर जिंग हुई चौंक गया होता है। दूसरी तरफ इस टाइम पे दोनों की फिस्ट अटैक हल्का सा हिल जाते हैं और दोनों ही लोग पीछे की तरफ आ जाते हैं, लेकिन यहाँ किसी को भी चोट नहीं लगी होती। जिंग हुई ने अपनी बॉडी को स्टेबल कर लिया होता, हालांकि उसके मन में बहुत सारे थॉट होते हैं, फिर भी उसने पहले जो यान को हराना था, क्योंकि जॉन को हराने के बाद ही सच्चाई सामने आ सकती थी, इसलिए मॉर्टल की पावर का यूज करते हुए वो अपनी फिस्ट के साथ जॉन को मारने के लिए तैयार होता है। साथ ही यहाँ पे बाकी के लोग भी जॉन की तरफ दौड़ पड़ते हैं और बारिश जैसी फिस्ट अटैक जॉन की तरफ बढ़ रही होती है। ये तो साफ था कि इस टाइम पे जॉन को दबाने के लिए वो कंप्लीट इमॉर्टल पावर का यूज करने का इरादा दिखा रहे थे, लेकिन जॉन के हमले एकदम शांत होते हैं और हर एक अटैक पहले की पावर से थोड़ा एक्स्ट्रा पावर के साथ, लेकिन हमेशा जिंग हुई के अटैक को जॉन रोकने में कैपेबल भी होता है। जो यान ने तो पूरी तरीके से डिफेंस फॉर्मेशन बना ली होती है, लेकिन खतरनाक अटैक के बावजूद जॉन ने एक भी मुक्के से चोट नहीं खाई थी, नहीं जॉन को कोई नुकसान हुआ था, न ही जिंग हुई को कोई सक्सेस मिली थी। तभी जिंग हुई तुरंत कहता, फर्स्ट जनरेशन का आर्मर, मैं देखना चाहता हूँ कि तुम इसे कितनी देर तक रोक सकते हो। और उसकी फिस्ट की जो इमॉर्टल पावर होती है पागलों की तरफ बढ़ने लगती है, जो पहले से भी ज्यादा होती है। इस बार उसने काफी ज्यादा हाई क्वांटिटी में इमॉर्टल पावर का यूज किया था, लेकिन उसकी फिस्ट की पावर का असर सीधा ही इमॉर्टल पावर से आ रहा था। लेकिन जॉन तुरंत ही जवाबी एक्शन नहीं लेता, बल्कि अपने डिफेंस को ही कंटिन्यू रखने का फैसला करता है। आखिरकार वो सिर्फ ये देखना चाहता था कि क्या जिंग हुई के और उसके व्हाइट गॉड आर्मर के अंदर कोई अंतर है या नहीं। सत्यजान ये भी देखना चाहता था कि अपर रियलम क्या की उससे पावरफुल ताइक्सू वर्ल्ड के लोगों की फाइट कैसे होती है, उनकी स्ट्रेटजी क्या होती है, अटैक क्या होते हैं। लेकिन इस छोटी सी टक्कर में जॉन ने जो कुछ भी देखा हुआ होता है वो एकदम नॉर्मल ही लग रहा होता है, जिसका जॉन ने पहले से सामना किया होता है और इसमें ज़्यादा अंतर नहीं था, क्योंकि चाहे ये पहले वाला हो या फिर वो पर्सन जिसने जॉन पर अभी अटैक किया था, लेकिन ताइक्सू वर्ल्ड की कंप्लीट पावर केवल इमॉर्टल पावर पर ही डिपेंड करती थी और इस मूवमेंट पर जब कोई भी एक्स्ट्रा मूव नहीं होगा तो आप यही करेंगे। हालांकि हालांकि जॉन ने स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक उनमें से उसे किसी भी बैटल स्किल का यूज़ करते हुए देखा नहीं था, ना ही उसे स्किल का यूज़ करने दिया था, जिससे पता चलता है कि ताइक्सू क्लोन की इमॉर्टल पावर का यूज़ करने के लिए वाइट गॉड आर्मर की स्ट्रेंथ पर भरोसा करना ही होगा और इसके बाद फाइट करने के लिए इमॉर्टल पावर पर। हालांकि वाइट गॉड आर्मर के अंदर जितने ज़्यादा रेड क्रिस्टल उतनी ही खतरनाक पावर भी। और इस समय जिंगहुई ने जो यान के लिए अपनी ट्रू पावर को अनलेस कर दिया था बिना किसी छिपाव के। हालांकि उसने इमॉर्टल पावर का यूज़ किया होता है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसके पास कोई भी बैटल स्किल नहीं है और इमॉर्टल पावर के साथ उसकी पावर वास्तव में काफ़ी खतरनाक भी थी, लेकिन इससे जो यान को भी प्रेशर महसूस हो रहा होता है। बट इसका मतलब ये नहीं था कि जो यान को सप्रेस किया जा सकता है, इसीलिए इतने सारे अटैकों के बाद भी जिंगहुई जो यान के डिफेंस सिस्टम को ब्रेक नहीं कर पाता। और इस टाइम पे आर्मर के नीचे उसका जो चेहरा होता है एकदम क्रूअल होता है, क्योंकि वो जियान को गालियां देते हुए कहता है तुम सिर्फ एक गार्बेज हो, सिर्फ कचड़ा हो, कचड़ा। उसकी चिड़चिड़ाहट और गुस्से को सुना जा सकता था, लेकिन जिंगहुई का दिल दहल गया होता है। आखिरकार पहले उसके अटैक से वाइट गॉड आर्मर को ब्रेक करना इम्पॉसिबल था। हालांकि जॉन ने उसके फिस्ट अटैक को रोका होता है, लेकिन उसकी पावरफुल जो इमॉर्टल पावर होती है अभी भी बरकरार होती है। हालांकि इससे कोई भी डैमेज नहीं हुआ था और मौजूदा ब्लैक गॉड आर्मर भी नहीं हिला था। जिसके बाद जोयान और जिंगहुई के बीच की टक्कर सामने आने लगती है। हजारों ताइक्सू गॉड जो कि अटैक के लिए तैयार होते हैं, लेकिन उनकी चेस्ट पर केवल 4 रेड क्रिस्टल होते हैं। साथ ही इस टाइम पे ये ताइक्सू वर्ल्ड के जो लोग होते हैं इनकी चेस्ट पर 4 रेड क्रिस्टल होते हैं। हालांकि उनके सामने का पर्सन अभी भी अटैक करने के लिए बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा होता, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो तुरंत ही कहता है ऐसी powerful defence power young generation के किसी बंदे के पास या फर्स्ट जनरेशन के व्हाइट गॉड आर्मर के पास कभी नहीं हो सकती। लीडर भी इस फाइट को देखते हुए काफी हैरान था कि आखिरकार जोयान का आर्मर इन अटैकों को कैसे सर्वाइव कर पा रहा है। जिंगहुई को देखकर जो जोयान की डिफेंस को ब्रेक नहीं कर पा रहा था उसकी आंखें सिकुड़ी हुई होती हैं, क्योंकि ऐसी केवल एक ही स्थिति हो सकती है कि इस लेवल के व्हाइट गॉड आर्मर के साथ ही साथ किसी की फिजिकल स्ट्रेंथ भी उस लेवल पर पहुंच गई हो जिससे आप व्हाइट गॉड आर्मर की डिफेंस पावर को शो कर सकते हैं और आपको इसकी पावर पर रिलाय नहीं होना होगा। जिसके बाद उसने अपनी आंखें बंद कर ली होती है। हालांकि इसके छोटे लाल बाल होते हैं और अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो आपको ये पता लगाना मुश्किल होगा कि ये लड़का है या लड़की है। साथ ही आम लड़कियों से ये बात अलग होती है और आंखें काफ़ी ज़्यादा शार्प, वो ब्यूटीफुल और सॉफ्ट लड़कियों से एकदम अलग होती है। ये काफ़ी हट्टी कट्टी, स्ट्रॉन्ग और करेज दिखाती हुई लड़की थी जो लड़कों के बीच में भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकती थी। राइटर ने तो ज़्यादा सीरियस ले लिया यार, मारी छोरियां छोरों से कम है के। बात बस इतनी है कि फाइट में कोई भी जेंडर की परवाह नहीं करता। बैटल केवल बैटल है जहाँ पे लाइफ और डेथ मैटर करती है। तभी एक बंदा तुरंत ही कहता है मास्टर झुयाओ, मास्टर जिंगू इतने लॉन्ग टाइम से उसके साथ फाइट कर रहे हैं, हमें उसका सीधा ही गला क्यों नहीं घोंट देना चाहिए, इतना टाइम वेस्ट क्यों करना। लड़की के पीछे जब एक आदमी ने ऐसा कहा होता है तो उसने एकदम रिस्पेक्टेडली ऐसा कहा होता है, जो देखकर वो लड़की तुरंत ही कहती है ओह तो क्या आप एक्शन लेना चाहते हैं। और झुयाओ नाम की लड़की अपना सिर घुमाती है और आंखें सिकोड़ते हुए कोल्ड आई के साथ उस बंदे की तरफ देखती है।
जिसके हाथ में नंबर लिखा हुआ होता है 507 और ये उसकी पहचान होती है जो यहाँ पे उसे रिप्रेजेंट कर रही होती है। हालांकि हजारों सोल्जर्स के बीच में उसकी आइडेंटिटी अभी भी काफ़ी छोटी है, लेकिन नंबर जितना ज़्यादा कम होगा पोजीशन उतनी ज़्यादा बड़ी होगी। साथ ही झूयाओ का इतना कहते ही ताइक्सो वर्ल्ड का जो बंदा होता है बोलना बंद कर देता है और झूयाओ नाम की जो लड़की होती है उसकी आंखें दूर से देख रही फाइट को देखते हुए वो सोचने लगती है कि आखिरकार हो क्या रहा है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है एक मिनट रुकिए, क्योंकि वे जल्दी में नहीं है और ना ही हम, तो थोड़ा सा रिलैक्स करके देखते हैं क्या होता है। लेकिन जोयान और जिंगहुई की जो फाइट होती है लॉन्ग टाइम तक नहीं चली, ये बात तो साफ थी और इसे महसूस किया भी जा सकता था कि जोयान की जो डिफेंस है निरंतर बढ़ती जा रही है और जिंगहुई की पावर तेजी से घटती जा रही है, क्योंकि वो अपनी बॉडी की काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इमोर्टल पावर का यूज़ कर रहा था और एक बार इमोर्टल पावर की ब्लेसिंग गायब हुई तो फिर इसे कुत्तों की मौत दौड़ा दौड़ा के पट्टा बांध करके मारा जाएगा। भले ही जिंगहुई व्हाइट गॉड आर्मर पर ही डिपेंड क्यों ना हो, जब आर्मर में पावर ही नहीं है तो आर्मर किस काम का। और भले ही जिंगहुई का जो व्हाइट गॉड आर्मर था काफ़ी स्ट्रॉन्ग था या कि अलग मटेरियल का था, लेकिन फिर भी वो जियान के साथ फाइट में कॉम्पिटिट करने में अब कैपेबल नहीं था। जिंगहुई को पता था कि उसके 3 रेड क्रिस्टल की इमोर्टल पावर समाप्त हो गई थी और वो जिस स्पीड से फाइट कर रहा था उसका यूज़ नहीं कर सकता था। दूसरी तरफ जियान अभी भी डिफेंसिव मोड पे ही था। साथ ही जो देखकर तो जिंगहुई अब एकदम बौखला गया होता है। वो तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है क्या तुम सिर्फ छिपना जानते हो बास्टर्ड, क्या तुम्हें फाइट करनी नहीं आती? जो देखकर जियान कहता है मैं तुमसे छिप रहा हूँ, क्या तुम सच में ऐसा सोचते हो? मुझे लगता है तुम्हारी बैटल पावर इतनी भी ज़्यादा नहीं है। जो देखकर जिंगहुई तुरंत ही कहता है अगर आप नहीं लड़ते तो ये बात सिर्फ इतनी ही है, और इतना कहते हुए वो पीछे हट गया होता है। हालांकि जिंगहुई ने अभी पीछे की तरफ कदम बढ़ाई थी कि तभी अचानक ही उसके सामने से एक लाइट ग्लो होती है और उसकी आंखों में एक चमक दिखाई देती है और व्हाइट डार्कनेस में उसे ऐसा महसूस होता है जैसे कि अचानक ही रोशनी चारों तरफ ग्लो हो गई हो। हालांकि दूर के लोगों पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन उसके ऊपर इसका इफेक्ट पड़ा हुआ होता है, जिससे जिंगहुई की फिगर अचानक ही हवा में रुक गई होती है। साथ ही इस लेवल की फाइट में ये चीजें काफी खतरनाक होती हैं। दूसरी तरफ न जाने कब से जोयान की कमर पे एक फिस्ट अटैक चार्ज हो रहा होता है, वो भी अचानक रुक गया होता है, जिसके बाद इसमें स्टार पावर का यूज करते हुए जोयान सीधा ही इस बंदे की खोपड़ी की तरफ अटैक कर देता है। हालांकि ये जो बंदा था जिंगहुई, वो सिर्फ एक फाइटिंग गॉड था, इसीलिए उसकी जो खोपड़ी थी वो हार्ड से ज़्यादा सॉफ्ट थी। साथ ही यहाँ सभी लोग काफ़ी हैरान होते कि जिंगहुई का आखिरकार बढ़ क्यों नहीं रहा, भाग क्यों नहीं रहा, कुछ कर क्यों नहीं रहा। लेकिन तभी उन्हें एक ब्लास्ट की आवाज़ सुनाई देती है और सभी लोग एक हैरानी वाला सीन देखते हैं। जो यान का फिस्ट अटैक, जिसमें ओरिजिन गॉड की पावर थी जो इमॉर्टल बॉडी है, फिर व्हाइट गॉड आर्मर की पावर, फिर जो यान की पावर, जिसके कारण इस अटैक से जिंगहुई की जो सिर होती है वो 360 डिग्री गोल गोल घूम चुकी होती है। उसकी पूरी की पूरी जबड़े की हालत रीढ़ की हड्डी के साथ मुड़ी हुई टुकड़े में बदल चुकी होती है। दोस्तों जब जियोयान ये देखता है तो एकदम हैरान होता है कि साला सिर पूरा 360 डिग्री दो बार घूम गया, लेकिन ये आर्मर इतना स्ट्रांग है कि अभी भी उसने टूटने का कोई भी इफेक्ट नहीं दिखाया होता। हालांकि जॉन ने सोचा था कि पंचों से मारने के लिए काफी होगा, लेकिन व्हाइट गॉड आर्मर ने उसे डिफेंस में बचा लिया था, लेकिन वो हैवीली इंजर्ड हो गया था। साथ ही इस पंच को ओरिजिन गॉड की इमॉर्टल पावर के साथ और स्टार पावर के साथ मिलाकर बनाया गया था, इसलिए इसकी पावर को कम करके तो कैलकुलेट किया ही नहीं जा सकता था। इसीलिए एक बात तो क्लियर थी कि ये बंदा चाहे कितना भी ज्यादा पावरफुल क्यों ना हो, अगर ये आर्मर नहीं होता तो इसके चीथड़े उड़ा दिए गए होते। हालांकि खोपड़ी को बचाना काफी ज्यादा अनबिलीवेबल था, लेकिन अगले ही पल जोयान हार नहीं मानता, बल्कि जिंगुई को पकड़ने के लिए सीधे अपने हाथ को बढ़ा देता है और फिर एक के बाद एक उसके खोपड़ी पे मार रहा होता है पंच, ताकि ये आर्मर टूट जाए। आखिरकार एक बार जब ये व्हाइट गॉड आर्मर ब्रेक हो जाएगा तो मामला आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। साथ ही जान के पीछे की जो फ्लेम होती है सब कुछ जलाने के लिए तैयार होती है और झूयाओ जब ये सीन देखती है तो आखिरकार इसे बर्दाश्त नहीं कर पाती, उसकी आंखें सिकुड़ जाती है और वो धीरे से अपने हाथ को उठाकर सभी लोगों को जान की तरफ जाने का इशारा करती है और हजारों लोग जान की तरफ दौड़ पड़े होते हैं। लेकिन इस टाइम तक जिंगहुई को बचाने के लिए देर हो चुकी थी। जोयान ने गंभीर तौर पर घायल जिंगहुई की डिफेंस को ब्रेक कर दिया था और हार्ट ऑफ फ्लेम के टेम्परेचर के कारण उसकी बॉडी को जलाकर राख, जिससे जिंगहुई की बॉडी से जो ये आर्मर होता है गायब हो जाता है। साथ ही जॉन को काफी हैरानगी होती है कि जिंगहुई भी पिछले ताइक्सु बंदों के जैसा ही था, उसकी बॉडी में भी कोई भी सोल नहीं थी। जो देखकर जॉन काफी हैरान होता है क्योंकि सोल ही तो बॉडी में लाइफ को क्रिएट कर सकती है, दोनों अलग कैसे हो सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि इन्होंने कुछ चीजों का इस्तेमाल किया था जिससे इनके पास कोई सोल नहीं थी। साथ ही जॉन तुरंत कहता कोई भी सोल नहीं। जॉन को तुरंत ही हेवन ह्यूमन मेंशन की भी याद आती है, क्योंकि अगर आप हेवन ह्यूमन मेंशन में शामिल होना चाहते हैं तो आपको सोल को सेक्रीफाइस करना होगा। जो देखकर जॉन सोचता है क्या ऐसा हो सकता है कि ताइक्सु में सोल को बलि देने का रूल हो, जिसके बाद अपनी तरफ बढ़ती हुई सैकड़ों फिगर को देखता है तो जियो यान की नजर जिंगहुई के व्हाइट गॉड आर्मर पर होती है जो धीरे धीरे जल रहा होता है। साथ ही पहले की तरह बिना मास्टर की ये वॉइड बॉल में बदल चुका होता है, बिल्कुल एक लिक्विड बॉल में। हालांकि जॉन जानता था कि इस मास्टरलेस आर्मर पर कब्जा किया जा सकता है और झू याओ यहाँ पे जो यान को देख रही होती है और इस आर्मर को लेने के लिए वो अपने हाथ को बढ़ाती है। मतलब जॉन जैसे ही हाथ बढ़ाता है तो वो तुरंत ही कहती है उसे मार डालो, लेकिन उसका एक्शन लेने का कोई भी इरादा नहीं होता। वो केवल अपने उसका एक्शन लेने का कोई इरादा नहीं था, उसने केवल अपने सोल्जर्स को आगे भेजा हुआ होता है। हालांकि ऐसा लगता था कि वो जॉन को मारना चाहती है, लेकिन जॉन को मारने की कोई जल्दी नहीं है, जैसे कि वो किसी चीज का इंतजार कर रही हो। तभी जो ये बीस्ट होते हैं जॉन के पीछे, वो तुरंत ही बात करते हैं क्या हमें फाइट करनी है, क्या हम पिटने वाले हैं। आसपास के लोगों की तरफ देखकर ये झिझक भी रहे होते हैं। तभी उनमें से एक बीस्ट कहता है चाहे कुछ भी हो, ये सिर्फ सपोर्ट कर रहे हैं, वैसे भी ये सब मिनियंस हैं, मुझे नहीं लगता कि उसे हमारी मदद की जरूरत होगी। लेकिन पीछे वाली लड़की थोड़ा पावरफुल लगती है, हालांकि जब ये बात कर रहे हो तो नाइन हेडेड जोइंग तुरंत ही अपने सिर को पीछे की तरफ उठाते हुए कहता है, हालांकि मैं किसी से नहीं डरता। I mean ऐसा लग रहा था कि उसकी आंखों में हल्का हल्का डर था। तभी वो बीस्ट कहता है, क्या तुम्हें उसके द्वारा पीटा गया है? इटर्नल बीस्ट कहता है, जो देखकर जोइंग तुरंत ही कहता है, मुझे पहले कभी भी पीटा नहीं गया, लेकिन इस बंदे ने लगभग मुझे बहुत टॉर्चर किया है। और उसकी आवाज़ काफ़ी धीमी होती है। ऐसा लग रहा था कि उसके वो इटर्नल बीस्ट को उसके सामने की उस लड़की को जो पीछे स्माइल कर रही थी नाराज ना करने की चेतावनी दे रहा हो, यानी कि एम्प्रेस को। जो सुनकर तो इटर्नल बीस्ट भी जल्दी से सिर नीचे कर लेता और कहता है, क्या ऐसा है, क्या ये लड़की स्ट्रांग है? ओह ओके सॉरी, मैं तो इसकी तरफ देखूंगा भी नहीं। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड पे देखेंगे क्या होने वाला है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना और हाँ वीडियो पे एक comment भी कर देना जल्दी से। तो bye bye three family, good night. देखेंगे क्या होने वाला है, क्या जो यान उस लड़की से निपट पाएगा या ये आर्मर हासिल कर पाएगा क्या?